उर्मिला जी बड़ी शरमनाग बात है आपको तो खेर हमने सब जानते हैं आपके दाउत के साथ क्या कनेक्शन थे आप जब रंगीला मुवी में आई थी जिस तरीके का आपका अपना अफ्तार था जिस तरीके से आपको एक सेक्स अपील खुद बोला गया था आपको शरम आ बोलती हैं बॉलीवूड पर वो बोलती हैं फेमिनिजम पर वो बोलती है आप लोग तो सिलेक्टिव ओकर बोलते हैं आप लोगते हम जी इसके बारे में बोलेंगे अगर गर्मण ने आपको किसी अच्छा अच्छा ब्लाया तो आप आएंगे क्यों आप CAK टाइम का थी NRC पर बच्चन को बचाने आ गई है उस ताइम क्यों नी बोली आप तब आपको किसी भी चीज से रेलेटेड कुछ नहीं पता था आज बॉलीवुट पे नाम आया तो आप सब को आग लग गई और इसलिए आग लग लगिए क्योंकि आप लोग सब गलत हो अंदर आप लोगों है आपका हमारे चैनल प्यारा हिंदुस्तान पर आप सभी जानते हैं कि बॉलीवुट में सफाई को लेकर यानि कि ड्रक्स की सफाई को लेकर चाहे वो एक आम नागरिक हो और जा फिर बॉलीवुट में से कंगना रनावत शेकर सुमन जैसे कलाकार हो वो जो ये चाहते हैं कि बॉलीवुट में से जो चंद कलाकार जो नामी ग्रामी कलाकार हैं जो आज तक शान सिंग राजपूत के लिए उनका मूँ नहीं खोलता मूँ मैं दई जमा के बैठ जाते हैं उस टाइम पे और आज अचानक से बॉलीवुट में से चाहें फिर वो जया बच्चन हो है मम माले नहीं हो और या फिर अब उर्मिला मारतोंकर हो वह इस तरीके से बयान बाजी करती हैं और कंगना रनावत पे निशाना साथती हैं और उर्मिला मातोंकर यह कहती है कि कंगना को अपने यहां से शुरुआत करनी चाहिए क्योंकि ड्रक्स का गड़ तो वही है और इसी बातों मैं कंगना के लिए अपलॉड करना चाहूंगी मेरी तरफ से उनको तालिया है कि वो एक बॉलिवूड अभी नेतरी होते हैं खुद सामने आई हैं और खुद बोली है कि मैंने भी एक टाइम में ड्रक्स किया है और आज मैं चाहती हूँ कि उसकी सफाई हो और क्यों अगे वाली जनरेशन के लिए बहुत जरूरी है आज सारी बीडी खराब होती जा रही है और किस वज़े से ड्रक्स की वज़े से और मुझे नहीं लगता कि कंगना ने कुछ गलत का है कंगना ने कुछ गलत नहीं किया संजे राउत और शिव सेना को तो सामने आके हेल्प क करनी चाहिए थी उनको यह चीज का महसूस होना चाहिए था कि बॉली हुड अभी नेतरी खुद आ रही है और खुद कह रही है कि नहीं तुम ड्रक्स का सफाई करो सफाई करो अगर स्वच्छ भियान के तहत देखा जाए तो उन्हें लोगों को सबको आके सपोर्ट करना जी अता कंगना को पर शरम नाग देखी जया बचन जी एक फेमस महिला खुद MP है और वो उस दर्द को समझ नहीं पाई उस चीज को समझ नहीं पाई उन्होंने तो कितनी जनरेशन आते हो देखे कितनी पीडिया आते हो देखी है उनके अपने बेटे अपनी बेटी और कि जो ड्रग्स बढ़ता जा रहा है उनके पीडियों में बढ़ता जा रहा है आज उनकी बेटी का नाम सामने आ गया है आज उनकी ग्रांड डॉक्टर का नाम सामने आ गया है ऐसे क्या वो खुद नहीं चाहती कि सफाई हो वो यह चाहती है कि ड्रग्स बढ़ता जाए बॉलिवूट को साफ करने की आपने कई की जो सफाई का अभियान जो शुरू होता है वो अपने घर से ही होता है अगर कोई इंसान इसे साफ करने की भी चाहता है तो पाइनियर मानी जाती हैं, उनके अपने बेटे जित की उम्र का था सुशान्त, बट एक उनका राइपी स्टेटस नहीं था, एक दुख जायर नहीं किया, दिशा सालियान, आपकी बेटी की उमर की थी, सुनने में आया कि उसका रेप हुए और जिस तरीके से उसकी मौत हुई आप सब जानते कि सुशान्त के साथ क्या हुए और दिशा के साथ क्या हुए, पर एक पल भर की भी इन लोगों में शरम नी थी, कि इन लोगों को फीलिंग या इमोशन आई हो कि उस बचारे बच्चे उनके बेटे जितने लड़के के साथ क्या हुए, नहीं, बट ये बच बचाने आएंगी, किसको बचाने आएंगी, किसी को बचाने नी आएंगी, ये सलमान घान को बचाने आएंगी, कि it is, he has been given a harsh punishment, आप उन्हें पनिश्मेंट क्यों, जब वो डियर को मार देते हैं, आप उन्हें हार्श पनिश्मेंट मत दीजिए, बट आप शिव सेनक अग बोल सकती, सिलेक्टिव बोल सकती हैं, सिरफ अपने आपको बचाने के लिए, आपको वो पुजिशन सूट नहीं करती, क्योंकि वो पुजिशन हमने आपको दीए, और मैम कल आप जिस तरीके से इन ड्रक्स माफियां को लेकर बोला, और जिस तरीकी ये बोला, कि जो जितन आच नाम सामने आए, रनबीर सिंग, रनबीर कपूर, अयान मुखर जी, और रितिक रोशन, और एक दो और नाम है, जो मुझे याद नहीं आ रहे, विकी कोशल, अगर कंगना ने खुलासा किया है, अगर आज मेरे पर कोई दाग नहीं है, तो मैं सामने आके बोलूँगे, मेरे पर कोई दाग नहीं है, इन पांचो नामों को क्या शरम है, अनुराग कशब को क्या शरम है, जा सकते हैं, वो किसी के ओफिस एक चपल लेकर, बट सामने नार्को टेस्ट नहीं कराने आ सकते हैं, और कौन नहीं जानता, उनकी मुवीज चरस से भरी हुई नहीं होती, पूरे हर जगे रिपोर्ट है कि खुच चरस पीते हैं, तब जाके मुवी बना पाते हैं, इसके लावा किस किस के बारे में नहीं, सब के बारे में भार, रनवीर सिंग के बारे में भार पता है, सब के बारे में पता है, बट नहीं, अगर आप आप में हिम्मत है, आप में में आप गलत नहीं है आईए सामने नार्को टेस्ट कराइए और बोलिए देखिए ये मेरा प्रूफ देखिए हमने नहीं किया तागे हमें भी आप पर बिलीव हम भी आपको इंफ्लुएंसर और मोटिवेटर मान सके बोलिवोड का बहुत बड़ा रोल है इस इंडस्ट्री म यूथ के उपर यूथ आइकन मानते हैं आप लोगों को आपको एड्स में इसले नहीं लिया जाता कि आपकी सुन्दर शकल है बट इसले लिया जाता है क्योंकि आप एक इंफ्लुएंसर रोल मॉडल है अगर आप सच्चे हैं सामने आईए नार्को टेस्ट दीजिए और दलती हुई है आके माफी मांगिए बोलिए कि आज के बाद ड्रग्स नहीं करेंगे और इसका सफा करेंगे और मैं यहाँ पर जिस तरीके से नितेश राणे की तरफ से खुलासे हो रहे हैं कि रोहन राय के ऊपर दवाव बनाया जा रहे हैं इसले कुछ नहीं बूल रहे है देखिए दिशा सालियन और सुशांत सिंग के केस में हमने बहुत सारी चीज़े देखी हैं आज से साथ आप तो तीन महेने हो गए बचारे सुशांत को गुजरे हुए भी और दिशा को भी गए हुए और मुंबाई पुलिस ने पहले जिस तरीके से खुलासे चुपाने की कोशिश की और CBI के आने के बाद खुलासे हुए लोगों में एक हिम्मत आई है लोग आगे आए आज मीडिया का बहुत बड़ा रोल है कि मीडिया इसमें कुदा इसको सपोर्ट किया और जनता सारी 130 करोड जनता इकठी हुए और सिरफ इंडिया में नहीं ये ग्लोबल कैम कतर बाद बड़ा आई अगर दिशा सालियान और सुषाण सिंह जैसे लोगों के साथ कुछ हो सकते है तो एक आम आत्मी कह तो खून हो जाए किसी को पता भी नहीं चलेगा इसलिए आज एकाम आत्मी जाग गया और वो जानना चाहता है क्यों लोगों के साथ एसा हो रह रह उसके बाद उनके COVID test की report आने के बाद उनकी reports पुलिस से missing हो गई अरे आपने कभी सुनाया कि कभी reports missing हो जाती है किसी की death की reports चलिए जी reports भी missing हो गई इसके बाद इन्होंने छुपाया कि वह जब उनकी body मे लिए उनके उपर कपड़े नहीं थे मतलब शरम आनी चाहिए एक और तेक वरट जो जुद्वे फ्लोर से इंक उपर कप्ड़े नहीं और पुलिस इस बारे में बताने रहे के अरे उनके साथ क्या गलत हुआ हो गा सुन्ने में आते हैं उनके साफ रेप हुआ है अरे जिस ऑुरत की शादी होने वाली है क्या वो खूट जाएगी दिसाइसे बात शरम आती है रसिमी दिसाइजी पहले क्यों नहीं जानती है कि एक दिन पहले उन्हें उन्हें से बात की तो पहले आक्ला करें कि उन्से तरीके से बात कि अ पने करियर को लेकर प्लान कर रही थी बड़ Allen यह बात कोई नहीं बोलेगा, क्योंकि इन लोगों को लगता है, डर लगता है, अगर यह बोलेंगे, तो लोग आपका सपोर्ट करेंगे, लोग सच जानना चाहते, आईए ना, जिसको जो पता है, बताईए, आज नितिश राने जी ने भी बोला है, कि आप प्रोटेक्शन द देगी, बहुत थोड़े दिनों में खुलासा होने वाला है, जो अपरादी है, सामने आने वाले है, इसलिए हमें पता है कि जन्ता की मुहीम, और यह जो मीडिया ने आज इस मुहीम को जिन्दा रखा हुआ है, इस वज़े से लोग आगे बढ़ कर दिशा सालियान और जो आज तक इस केस में मुखर होके कभी नहीं बोला और ब्रॉक्स के लिए अंदादुन बयान बाजी कर रहा है, हम बॉलिवोड के शेहनशा को शेहनशा समझते थे, हम बॉलिवोड के उस भाई को भाई समझते थे, हम उस बॉलिवोड की बहन को बहन समझते थे, हम उस ब कर सकते हैं उनका दिल इमोशन किसी के लिए कुछ नहीं है सुषान सिंग के लिए किसी की एक शब्द नहीं आए जस्टिस फॉर रिया क्या गलत किया रिया के साथ आप कहीं भी वर्ल्ड ओवर देख लीजिए कोई भी एक्यूजड हो उसका कभी इंटर्व्यू नहीं आता ज सची नहीं थी तभी आज वो जेल में है और पच्चिस नाम जो है बहुत जल्दी हमारे सामने दो तीन नाम तो आई चुके है सारा अली खान का नाम आ चुका है एक फैशन डिजाइनर का नाम भी आ चुका है बहुतों के नाम आएंगे ये सफाई जुरूरी है और एक बहुत बड़ा मोटिवेटिंग इंफ्लूएंसर है तो उसे साफ होना तो बहुत जुरूरी है थांक्यू माम